Hello guys, welcome to my YouTube channel. तो आज हम बात करने वाले हैं पत्थरों के बारे में। आज मैं आपको ऐसा पत्थर दिखाऊंगा कि उसके अंदर होती है सोने की नसें। हमें कई बार ऐसे पत्थर दिखते हैं जिनकी सतह के कुछ हिस्से सोने की तरह चमकीले होते हैं। आकर्षण होने की वजह से कुछ लोग इसे संभाल कर रखते हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आखिरकार पत्थरों की सतह चमकीली कैसी हो जाती है। दरअसल इसे गोल्ड वेन्स कहते हैं, यानी सोने की नसें। शोध में पता चला है कि पत्थरों में मिलने वाली यह नसें कई तरह की होती है। कई बार पत्थर यह लोगों को रातों रात धनी बना देता है, तो कई बार कुछ भी हाथ नहीं आता। इसी तरह के पत्थर धरती के दरारों और परतों में मिलते हैं। इन दरारों में लावा बहता है। धरती के नीचे बहने वाला लावा सोने के अयस्कों को पूरा पिघला नहीं पाता। इसी के चलते यह पत्थरों में कभी नसों की तरह, कभी गुच्छे की तरह दिखाई देते हैं। यह लावा धरती में मौजूद अयस्कों, धातुओं को पिघलाकर अपने साथ बहा देता है। इसी को साइंटिफिक भाषा में हाइड्रोथर्मल फ्लूइड कहते हैं। यह फ्लूइड की धरती की अलग अलग सतहों तक पहुंचने के बाद सूखकर पत्थर बन जाता है। इन्हें पत्थरों के अंदर अलग अलग तरह की धातुओं का जमावड़ा होता है। इसमें सोना भी शामिल है। शोध का निष्कर्ष मॉन्ट्रियल स्थित मैकगिल यूनिवर्सिटी में पृथ्वी विज्ञान के शोधकर्ता डंकन मैकलीश ने बताया कि पहली बार यह जानकारी सामने आई है कि कोलाइडल फ्लूइड्स जब हाइड्रोथर्मल फ्लूइड से मिलते हैं तब उनके ठंडे होने पर ऐसे सोने की परतों वाले पत्थर बन जाते हैं। Ager apko mera channel acha lage to like and subscribe and press the bell icon.